चौर्चन पूजा दोहजार चौविस कभ है चौर्चन जानेशु मुहुरत पूजा विधी वह महत्व चौर्चन पूजा दोहजार चौविस भादर पर्द माह के सुकल पक्ष की चतूर्थी तिथी को चौर्चन का पर्व मनाया जाता है और इस पर्व को चौर्चन के नाम सभी जाना जाता है ये पर्व मुख्य रूप से बिहार जारखंड उत्तर प्रदेश मित्लांचल में मन आया जाता है इस दिन भगवान गनेश और भगवान चंदरदेव की पूजा अरचना की जाती है धारमिक मनेता के अनुसार भादर पर्द माह के सुकल पक्ष की चतूर्थी तिथी के दिन भगवान चंदर माह को कलंक लगा था इसलिए आज की दिन जो भी लोग भगवान साथ साथ भगवान चंदरदेव की पूझा अर्चना करते हैं उन्हें चंदरदोस से मुक्ति मिलती है इस व्रत को महिलाएं अपने पुत्रों की दिर्ग आयू के लिए उनकी सुख समरिधी के लिए उनकी कल्यान के लिए उनकी उज्जोल भविस्य के लिए ये व्रत रखती ये जानते हैं साल 2024 में चौर्चन पूजा कब है पूजा का सुमुहरत कब है और इस वरत की विधी क्या है और इस दिन किये जाने वाले उपाई चौर्चन पूजा की कथा एक पौडानिक कथा के अनुसार एक बार भगवान चंदर देव ने अपनी सुन्दरता के अभिमान में भगवान गनेश का मजा कुरा दिया जिसके बाद भगवान गनेश ने उन्हें श्राप दिया उसके बाद भगवान गनेश को मनाने के लिए चंद्रदेव ने भादरपद मास की चतुर्थी तिथी को गनेश जी की पूजा की और उनकी भक्ती से प्रसंद होकर भगवान गनेश ने उन्हें आशिरवा दिया कि जो भी इस खास मंत्र के साथ गनेश चतुर्थी को चंद्रदेव का दर्शन करेगा, उनका जीवन निश् तब ही से ये चौर्चन का पूजा मनाया जाने लगा। इसके बाद कच्चे चावल को पीश कर घर के आंगन में रंगोली बना कर आंगन को अच्छे से सजाया जाता है और इसके बाद केले के पत्ते की मदद से गोला कार चांद बनाया जाता है। इसके बाद पूजा में तरह तरह के मिठे पकवान जैसे खीर, मिठाय, गुजिया और फल आदी भोग के रूप में चढ़ाया जाता है। और अंत में पशिम दिशा की ओर मुख करके रोहिनी नक्षत्र सहित चतुर्थी में चंद्रमा की पूजा की जाती है। इस पूजा में दही का काफी महत्व है, इसलिए इस दिन मिठी के बरतन में दही जमाया जाता है और इस दही को पूजा के दौरान इस्तमाल किया जाता है। इसके अलावा बांस के बरतन में विशेश खीर तयार की जाती है जिसका भोग भगवान चंद्रदेव को लगाया जाता है। चौर्चन पूजा का सुमूरत चौर्चन वरत पूजा 2024 सुमूरत अब पूजा का सुमूरत को भी जान लेते हैं जो इस प्रकार है। अब आपको बता दें कि वर्ष 2024 में चौर्चन पूजा 6 सितंबर दिन सुक्रवार को मनाया जाएगा। भादरपद मास के सुक्ल पक्ष की चतूर्टी तिथी प्रारंभ होगी 6 सितंबर 2024 को 2 पर 3 बज कर 1 मिनट पर भादरपद मास के सुक्ल पक्ष की चतूर्टी तिथी समाप्थ होगी 7 सितंबर 2024 को साम 5 बज कर 37 मिनट पर तो 2024 में चौर्चन पूजा जो है वो 6 सितंबर दिन सुक्रबार को मनाया जाएगा कैसा लगा आप सभी को हमारा ये वीडियो प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और सेर करना बिल्कुल न भूलना थैंक्स पूर वाचिंग कीप सब्सक्राइब न वीडियोнов के विंड वे संस्थ किस्टरब मेना थैंक्स की जऑ्स कि हमारा भूलनाat और सहा को अबदाने कि आ एप सूछीयत है झात्ष बाइकर को बार राव झाल